सारा बयान राम राम, मैं आपके साथ राजेंद्र प्रसाद बबलू खोकर। देखो ये अपना थंबनेल है, थंबनेल के ऊपर है गृह मंत्री साहब श्री अमित शाह जी ने कल अपना ट्वीट किया था चार तारीख को। ये देखो ट्वीट की आप डेट देखिए, चार तारीख को कल ट्वीट किया। तो ट्विटर पे उन्होंने कहा कि nagaland के, देखो कौन सा ग्रुप, ENPO, ENPO मतलब Eastern Nagaland People's Organisation. हुआ क्या कि इस ऑर्गेनाइजेशन ने nagaland में इलेक्शन करने से क्या किया, मना कर दिया कि हम इस इलेक्शन का, इन लोगों ने इस एरिया में बॉयकॉट किया। कौन से एरिया में? इस एरिया में, ये वाला एरिया। तो आप इसको क्या बोल सकते हैं, nagaland के ईस्ट में, Eastern Nagaland People's Organisation. ये ऑर्गेनाइजेशन बना था दो हज़ार दस में। ये कहते हैं कि हमको nagaland से, इस पूरे nagaland से क्या कर दिया जाए, अलग कर दिया जाए। अब इसकी डिमांड दो हज़ार दस से चल रही है, ये देखिए, ठीक है। कौन कर रहे हैं? करने वाले हैं नागा ट्राइब। देखो वैसे सोलह ट्राइब है nagaland में, सारी नागा ट्राइब, उन्हीं में से सात ट्राइब है, वो ट्राइब्स या जनजाति वो चाहती है कि हमको nagaland से अलग करके हमारे लिए एक अलग राज्य बनाया जाए। वो राज्य कौन सा होगा? राज्य होगा ईस्टर्न। कौन सा राज्य बनाया जाए? इनका मानना है कि Eastern Nagaland People's Organisation ये सीमांत या नागाल फ्रंटियर nagaland बनाना चाहते हैं। इसमें वैसे छह डिस्ट्रिक्ट बताए जा रहे हैं, ठीक। अब ये मांग उठी क्यों, इसके ऊपर हमें बातचीत करनी। ये देखो ट्वीट देखिए आप अमित शाह जी का, इन्होंने क्या लिखा, आजकल ट्वीट किया हमारे गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी ने। ट्वीट में लिखा है कि ENPO के जो लोगों ने ऑर्गेनाइजेशन जिस जिन्होंने बाइकआउट किया था, अब इलेक्शन होने सत्ताईस फरवरी को, सत्ताईस फरवरी को इलेक्शन है, कहां पे? nagaland में। कितनी सीटों पे इलेक्शन है? साठ सीटों पे। तो इन लोगों ने छह डिस्ट्रिक्ट ने इलेक्शन का बॉयकॉट कर दिया था, लेकिन अमित शाह जी के कहने पे इन्होंने इलेक्शन का बॉयकॉट क्या किया, हटा दिया, ठीक है। कहा कि हम इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। तो अब मुद्दा आपको ये जानना जरूरी है कि मुद्दा है क्या। देखो सबसे पहले आप इनको देख लीजिए, ये क्या, वी डिमांड फ्रंटियर nagaland, क्या हम डिमांड करते हैं nagaland से एक अलग राज्य की, ये डिमांड चल रही है दो हज़ार दस से। तो आपको ये जानना होगा कि चीज है क्या। देखो ये nagaland को आप देखोगे, इस एरिया के लोग, इनमें चार डिस्ट्रिक्ट मेन मान सकते हो, वैसे छह डिस्ट्रिक्ट है मेन, आप मानोगे मोन, ठीक, लोंग, तुएनसांग और किपी हिरे, इन चार डिस्ट्रिक्ट के लोग कह रहे हैं कि हमको nagaland से अलग कीजिए। अब इन्होंने किस किसका बॉयकॉट किया? अभी जो इलेक्शन हो रहे हैं, कब हो रहे हैं इलेक्शन? सत्ताईस फरवरी को हो रहे हैं इलेक्शन दो हज़ार तेईस को। अब आपसे कोई पूछे चलो ठीक है इलेक्शन हो रहे हैं, uppsc में, uppcs में कोई भी एग्जाम आपसे क्वेश्चन कर सकता है, क्या क्वेश्चन करेगा? nagaland में किसकी सरकार है, किसकी पार्टी है? सबसे पहले आप उनके सीएम को जानने की जरूरत है। यह है सीएम nagaland के, कौन? नेपू रियो। कौन सीएम है nagaland के? नेपू रियो। अब nagaland में टोटल सीट कितनी है लेजिस्लेटिव असेंबली की? साठ। कितनी है? साठ। साठ में से नेपू रियो की पार्टी कौन सी पार्टी? देखो इनका ये पार्टी का सिंबल है, नेशनल डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी। कौन सी पार्टी है? देखो ये एन एन डी पी पी ये पार्टी है। एन का मतलब नेशनल, डी का मतलब डेमोक्रेटिक, पी का मतलब प्रोग्रेसिव, पी का मतलब पार्टी। इनका पार्टी का इलेक्शन सिंबल क्या है? ग्लोब का चिन्ह है। अब उन लोगों ने विद्रोह कर दिया, विरोध किया। किन्होंने? Eastern Nagaland People's Organisation ने कहा कि हम इलेक्शन का बॉयकॉट करते हैं। तो उस एरिया में टोटल साठ सीटों में से बीस सीटें विधानसभा की पड़ती है। ठीक, आज की अगर ताजा हाल देखोगे अभी इलेक्शन से पहले, अभी सीएम है नेपू रियो, इन्होंने इस पार्टी की स्थापना की थी दो हज़ार सत्रह में। कब स्थापना की थी? दो हज़ार सत्रह में से। और कौन सी पार्टी से अलग होके की थी? Naga people party, Naga people party. ठीक, कौन सी पार्टी से की थी? Naga people party. Naga people party कब बनी? दो हज़ार में। अब nagaland में जो निपू रियो है, जो अभी सीएम है वहां के, ये कौन सी जनजाति से आती है? अगामी जनजाति से, अगामी नागा जनजाति से। अब बाकी जो सात ट्राइब जो अलग बात करें वो भी नागा है, लेकिन अगामी नागा जनजाति थोड़ी डेवलप है उनसे, उनके थोड़ा कामों में आगे। अब इस चीज के लिए वो डिमांड करें कि हमको अलग राज्य की मांग उठ रही है। तो आप सबसे पहले nagaland का ये इलेक्शन का देख लिया कितनी सीट है। दूसरा, अब आपसे कोई क्वेश्चन ये पूछे, एग्जाम में पूछा जाएगा कि nagaland कब बना, पहला क्वेश्चन किससे टूट के बना? असम से बना। कब बना? उन्नीस सौ बासठ में बना। बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं, उन्नीस सौ बासठ में nagaland कहाँ? ये रहा nagaland. आराम से प्यार से बताना, ये रहा nagaland. ठीक है, इधर कौन है nagaland के? बर्मा, ऊपर अरुणाचल प्रदेश, साइड में असम, नीचे मणिपुर। अब आपसे पूछे कब बना? उन्नीस सौ बासठ में बना। ठीक, अब कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से आर्टिकल में और जगह लिखा है nagaland? आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर, तीन सौ इकहत्तर ए में nagaland के लिए स्पेशल प्रोविजन है। कौन से डिस्ट्रिक्ट के लिए? तियान सांग डिस्ट्रिक्ट अभी बात करेंगे आगे। यह कब आया था? तेरहवां संविधान संशोधन। कौन सा संविधान संशोधन से आया था? तेरहवां। आपसे एग्जाम में पूछे कौन सा? तेरहवां। और कब आया तेरहवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट? अगर आपसे एग्जाम ने पूछ लिया कि nagaland के लिए तेरहवां अमेंडमेंट कब आया? उन्नीस सौ बासठ में। जब nagaland के लिए एक्ट पास होता है nagaland को अलग बनाने के लिए, उसी समय तीन सौ इकहत्तर ए भी जोड़ा जाता है। पहला काम की चीज ये, देखो एग्जाम आपसे घूम के यहीं से पूछेगा। दूसरा, आप अगर nagaland वगैरह जाओगे, देखो ये पहाड़ी एरिया पूरा एकदम nagaland का, एकदम पहाड़ी एरिया, स्विट्जरलैंड वगैरह सब फ्लोप है वहां पे, सबसे बेस्ट वहां पे झीलें वगैरह, आप nagaland को जाके देखना। अब मैंने बोला तीन सौ इकहत्तर ए, तो nagaland के लिए बात अभी बात करेंगे ईस्टर्न नागा पीपुल ऑर्गेनाइजेशन, उसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको ये भी जानना होगा तीन सौ इकहत्तर ए क्या कहता है, क्या कहता है। देखो ये कब आया, सबसे पहले ये आया तेरहवां संविधान संशोधन अधिनियम से। कब हुआ तेरहवां संविधान संशोधन अधिनियम? उन्नीस सौ बासठ में। इसमें स्पेशल प्रोविजन है। स्पेशल प्रोविजन ये है कि हिंदुस्तान का कोई भी कानून बनेगा वो कानून nagaland में लागू नहीं होगा जब तक वहां की विधान परिषद या विधानसभा, सॉरी विधानसभा या वहां का विधान उसको अनुमति ना दे दे। कौन सा संविधान? कि भारत का संविधान अगर उन्हें लगे कि नागाओं की धार्मिक और सामाजिक प्रथाएं क्या है, प्रभावित हो रही है, उनका रहन सहन प्रभावित हो रहा है उस चीज में। दूसरा, नागाओं की जो रूढ़िजन विधि है या उनकी प्रक्रिया है, अगर उनको कोई प्रभावित कर रहा है या उनकी भूमि, जमीन, संपत्ति पे अगर कोई ऐसा कानून बन रहा है जो सेंट्रल गवर्नमेंट का लेकिन उसको प्रभावित कर रहा है, तो वो चीजें तब तक लागू नहीं होगी जब तक nagaland का क्या विधानसभा वहां उसको पारित ना कर दे। दूसरा, nagaland के लिए आपसे पूछे स्पेशल प्रोविजन तीन सौ इकहत्तर। अब दूसरा nagaland के ये है कि nagaland में नागा जातियों के लिए या तियन सांग डिस्ट्रिक्ट है, तियन सांग डिस्ट्रिक्ट के लिए एक परिषद स्थापित की जाएगी। क्या, क्या स्टैब्लिश की जाएगी? परिषद। कौन से डिस्ट्रिक्ट के लिए? तियन सांग। अब आपसे पूछे तियन सांग डिस्ट्रिक्ट कहां पे? ये देखो ये nagaland का मैप, nagaland की आपको डिस्ट्रिक्ट मोन डिस्ट्रिक्ट, मैंने बोला मोन तो मोन याद आती, याद आना अभी चार पांच महीने पहले मोन डिस्ट्रिक्ट के बारे में न्यूज आई थी। मोन डिस्ट्रिक्ट के बारे में ये न्यूज आई थी। क्या न्यूज आई थी? आठ सिविलियन को आर्मी ने फायर मिस्टेक से फायर हो गया था। अब मोन डिस्ट्रिक्ट आपको पता है, यह है तियन सांग डिस्ट्रिक्ट। ये तियन सांग डिस्ट्रिक्ट के लिए स्पेशल प्रोविजन है। क्या प्रोविजन कि यहां का शासन संचालन कौन करेगा? राज्यपाल करेगा। कौन करेगा शासन संचालन? राज्यपाल करेगा। कौन सा डिस्ट्रिक्ट? तियान सांग डिस्ट्रिक्ट, आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर में है। पूछे दूसरा, अब करेगा उसके लिए एक परिषद होगी। कौन होगी? राज्यपाल एक प्रादेशिक परिषद स्टैब्लिश करेगा। उसमें कितने मेंबर होंगे? पैंतीस। पैंतीस मेंबरों की एक परिषद होगी। पैंतीस मेंबरों परिषद होगी, लेकिन उसका अध्यक्ष कौन होगा? वहां का कमिश्नरेट कौन होगा? उपायुक्त क्या होगा? उस परिषद का अध्यक्ष होगा। लेकिन उपाध्यक्ष इन पैंतीस बंदों में से चुना जाएगा।
आपसे पूछे तो आप इसका जवाब दे देना। दूसरा, आगे बात करेंगे तीन सौ तीन सौ में यह भी लिखा आर्टिकल में, अगर राज्यपाल को अगर पूरा अगर nagaland के लिए जितना भी बजट आ रहा है उसमें से उसको स्वविवेकी अधिकार है तुवेनसांग के लिए कितना बजट निकाले, उसके लिए अलग से पैसा भी राज्यपाल निकाल सकता है। दूसरा, राज्यपाल इस परिषद के सदस्यों की नियुक्ति करेगा, राज्यपाल परिषद के सदस्यों का सब कुछ ब्यौरा वगैरह रखेगा। आपसे कोई पूछे इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप। आगे अब वापिस आते हैं अपने टॉपिक पे। टॉपिक क्या है? टॉपिक क्या है? ईस्टर्न नागा पीपुल ऑर्गेनाइजेशन। अब ये ऑर्गेनाइजेशन बनता है 2010 में। बनाती कौन है? nagaland की छह डिस्ट्रिक्ट है। कौन कौन से छह डिस्ट्रिक्ट है? देखो अब पहले चार डिस्ट्रिक्ट, अब छह, छह डिस्ट्रिक्ट देखो, क्रिफियन, लोंगेलेंग, मोन, नोकलेक, सोनेट, सोमेतोर और तुवेनसांग। अब देखो, अब इन डिस्ट्रिक्ट को आप देखोगे मैप के अंदर, ये रे डिस्ट्रिक्ट। ये डिस्ट्रिक्ट क्या चाहते हैं? अब इन डिस्ट्रिक्टों को क्या कि nagaland से क्यों अलग होना चाहते हैं? इन डिस्ट्रिक्टों में छह ट्राइब पाई जाती है। पहले छह ट्राइब सपोर्ट कर रही थी, अब सात ट्राइब हो चुकी है। कितनी ट्राइब? सात जनजाति। कहते हैं कि हमें nagaland से अलग करके अलग ही हमारा राज्य बना दिया जाए। अब इसको बनाने की के बारे में सबसे ज्यादा अगर लीड करने वाली अगर जनजातियां उन सात जनजातियों में वो है, आपसे पूछे कौन सी जनजाति है? कोन्याक जनजाति। अब ये कोन्याक जनजाति अभी परसों, ये बुधवार की बात है, पिछले बुधवार की, उन्होंने पिछले बुधवार को क्या क्या कहा था कि बॉयकॉट किया था। किसका किया था? असेंबली इलेक्शन का। बॉयकॉट करने का वजह इन्होंने कहा कि हम करें क्या, हम लोगों को अगर हमें अधिकार ही नहीं मिल रहा है, ये जनजाति उन ट्राइब्स के चीफ्स वगैरह होते हैं, इन्होंने कहा कि जब तक हमें अधिकार ही नहीं दिया जा रहा, कौन से अधिकार की मांग कर रहे हैं? ये अधिकार की मांग कर रहे हैं कि ये छह डिस्ट्रिक्ट इधर बांग्ला सॉरी म्यांमार के टच हो रहे हैं, बर्मा के टच हो रहे हैं, कि हमारा डेवलपमेंट उतना नहीं हुआ जितना इन डिस्ट्रिक्टों का डेवलपमेंट हुआ है, कि हम डेवलपमेंट से पिछड़े हुए हैं। हमारे डिस्ट्रिक्टों में ना तो संचार की सुविधा है, ना ट्रांसपोर्ट की सुविधा है, ना पानी पीने का पानी है, इसलिए हम इलेक्शन का बॉयकॉट करें और अलग से चाहते हैं कि हमारे अलग से फंड आए। इसके ऊपर एक लेख लिखा हुआ है, 2011 में लेख लिखा था वहां के एक, तो इस लेख के अंदर जो भाषा लिखी गई आप इसको पढ़ के देखोगे, देखो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले लो लेख का एक बार, तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या बात कहना क्या चाहते हैं ईस्टर्न, कौन क्या कहना चाहते हैं, ईस्टर्न नागा पीपुल ऑर्गेनाइजेशन क्या बात करना चाहते हैं और नागा फ्रंटियर क्यों बनाना चाहते हैं। इस कहानी में आप देखोगे ये कहते हैं कि हम लोगों ने पूरे nagaland के लिए, पूरी नागा जातियों में, हम नागा जातियों ने भी योगदान दिया है, लेकिन आज हमें मिला क्या?
ठीक, अब कहा कि संघर्ष किया हमें मिला आगे। इन्होंने कहा ये किसकी मांग कर रहे हैं? अलग से फ्रंटियर की मांग कर रहे हैं। सबसे पहले छह जाति थी, ये 2011 का लेख है, छह, अब कितनी है? सात ट्राइब है। अब ये मांग क्यों रही है? ये कह रहे हैं कि डेवलपमेंट में हमें कुछ नहीं मिला, कि बुनियादी मांगों के रूप में हमें कुछ नहीं मिला, सरकार ने कभी हमें हमारा डेवलपमेंट नहीं किया, इस एरिया का डेवलपमेंट नहीं किया। अगर इस एरिया के लिए पैसे भी आए, ठेके भी आए, तो हमें उस एरिया में कुछ मिला भी नहीं है। जो बड़ी जातियां हैं, जो नागा ट्राइब में बड़ी जातियां पिछड़ी जातियों को कुछ नहीं, नहीं लेने दे रही हैं। कौन? कि नागा जातियों को सरकारी अधिकारी भी लापरवाही कर रहे हैं, पिछड़ी जातियां नागा है, उनको कोई कुछ नहीं दे रहा, इसलिए हमें अलग एरिया चाहिए। अब आपसे कोई क्वेश्चन पूछे तो आप इसका जवाब दे देना। दूसरा, nagaland के ऊपर आपको कोई भी ऐसे नॉर्मल क्वेश्चन तो नहीं पूछेगा, लेकिन आपसे पूछे तो आप इसका क्या जवाब दोगे कि हाँ भाई nagaland है। अब और <clears throat> nagaland में आप यहां पे देखोगे, देखो यहां पे nagaland की सबसे ऊंची चोटी है सारामाती। सारामाती कौन सी चोटी है? सारामाती। और इसकी हाइट कितनी है? तीन हजार आठ सौ इकचालीस इसकी हाइट है। nagaland की सबसे ऊंची चोटी है। अब nagaland के बारे में आप जानने की कोशिश करना। दूसरा, अभी मैंने बोला आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर, क्या बोला था मैंने? बोला कि आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर ए, तो एक आपको पता चल गया एक कब आया, तो अब मैं बोल दूं कि बी कब आया, तो इसके बारे में आपका जवाब क्या होना चाहिए कि भाई आर्टिकल बी कब आया, ये आपको पता होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। देखो आपसे कोई पूछे तीन सौ इकहत्तर बी कब आया, अब क्या जवाब दोगे? किससे संबंधित है बी? तीन सौ इकहत्तर बी है असम से संबंधित। किससे? देखो आपसे एग्जाम से पूछेंगे स्पेशल के लिए, तीन सौ इकहत्तर बी किसके लिए? असम। और कब आता है ये? ये आता है सत्रह सौ सॉरी उन्नीस सौ उनसत्तर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, बाईसवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट। अब मैंने लिखा तीन सौ इकहत्तर सी, तो आपके दिमाग में क्या आएगा कि तीन सौ इकहत्तर सी लिखते सीधा दिमाग में आना चाहिए मणिपुर। कब आया था? कौन है? मणिपुर। तीन सौ इकहत्तर किससे संबंधित है? मणिपुर। अब आपसे पूछे कि मणिपुर को हुई क्यों दिया गया, कब दिया गया? देखो कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, सत्ताईसवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, सत्ताईसवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट संविधान संशोधन उन्नीस सौ उनसत्तर। फिर आता है तीन सौ इकहत्तर डी, यह किससे संबंधित है? देखो तीन सौ इकहत्तर एक ही बात है, इसलिए मैं चाहता हूं कि आप डी भी जानो। आपसे पूछा तीन सौ इकहत्तर ए, तो आपका सीधा सीधा जवाब रहा कि तीन सौ इकहत्तर ए किसके लिए? Nagaland, B Assam, C Manipur, D Andhra Pradesh. D में कौन है?
आंध्र प्रदेश। और तीन सौ इकहत्तर ई, ये भी किसके लिए? आंध्र प्रदेश। इसमें आंध्र प्रदेश के लिए क्या होना चाहिए? विश्वविद्यालय। कौन सा? सेंट्रल विश्वविद्यालय की बात की जाती है, विश्वविद्यालय। बात करेंगे सारों पे अलग अलग। किन के लिए? तीन सौ इकहत्तर ई। अब आपसे पूछे तीन सौ इकहत्तर डी कब आया, कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था, तो आप बताओगे बत्तीसवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट। और आया कब था? सत उन्नीस सौ तिहत्तर में, 1973। आप बता दोगे। अब अब आपसे कोई ये पूछ ले कि चलो भाई आपने तीन सौ इकहत्तर इनका ले लिया स्क्रीनशॉट, अब देखो आगे चलते ई तक हो गया। अब आपसे कोई पूछ ले कि तीन सौ ई के बाद में ऐप कब आया, तीन सौ इकहत्तर ऐप ये किससे संबंधित है? सिक्किम। ठीक, अब सिक्किम का नाम आते सीधा दिमाग में आना चाहिए कि सिक्किम हिंदुस्तान में कब हुआ था शामिल? पिछहत्तर में। तो यह भी कब आएगा अमेंडमेंट? उन्नीस सौ पिछहत्तर अमेंडमेंट छत्तीसवां। अब ऐप के बाद में आपसे कोई पूछे कि कौन सा अमेंडमेंट आया, आई, आई कब आया? सॉरी जी, आई आ गया तीन सौ इकहत्तर जी। अब जी का नाम आती, नाम आना चाहिए मिजोरम। ये कब आता है? 53 अमेंडमेंट। देखो तिरपनवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट पूछे छत्तीसवां सिक्किम के लिए, और उसके बाद में पूछे मिजोरम तीन सौ इकहत्तर उन्नीस सौ छियासी में। मिजोरम के बाद में तीन सौ इकहत्तर एच, ठीक, तीन सौ इकहत्तर एच है अरुणाचल प्रदेश। किसके लिए? अरुणाचल प्रदेश। और कब आता है? पचपनवां संविधान संशोधन अधिनियम। पचपनवां कब आता है? उन्नीस सौ छियासी। ये कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम कब आया, ये क्वेश्चन पूछते हैं। तीन सौ इकहत्तर आई, बस आई को रट लेना, तीन सौ इकहत्तर का आई, तीन सौ इकहत्तर आई, आई किसके लिए? गोवा। ठीक, अब आपसे पूछे कि गोवा के लिए कब आया, पचपन के जस्ट नीचे छप्पन, और यहां पे उन्नीस सौ सत्तासी कर देना, इससे ज्यादा आपसे कोई पूछेगा नहीं। इसके बाद में एक लास्ट आर्टिकल बचता है तीन सौ इकहत्तर जे, तीन सौ इकहत्तर जे किसके लिए आता है? कर्नाटक। कब आता है? दो हजार बारह। दो हजार बारह में कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट? 98। ठीक है, तो स्पेशल प्रोविजन देख लेना। सारा बयान राम राम, आपको इसके साथ लगे रहिए exam drishti चैनल के साथ। जय हिंद।